तो नमस्कार दोस्तों दोस्तों अगर आपके पास Stashfin credit line and loan application का virtual card है और अगर आप इस virtual card को ब्लॉक करना चाहते हो तो इस वीडियो को आप शुरू से लेके एंड तक ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो में आपको फुल प्रोसेस बताने वाला हूं कि आप स्टैचफिन नाम का जो एप्लीकेशन है इसका virtual card कैसे ब्लॉक करते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, समय वेस्ट ना करते हुए। तो जैसा कि आप सभी को पता होगा कि स्टैचफिन जो है वो लोन भी देती है, virtual card देती है, क्रेडिट कार्ड देती है और भी बहुत कुछ ये सर्विस प्रोवाइड करती है, ठीक है। ऐसे में दोस्तों जिन जिन भाइयों ने virtual card लेके रखा हुआ है तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि virtual card को आप कैसे चुटकियों में ब्लॉक एंड अनब्लॉक कर सकते हैं। तो वीडियो को आप आप शुरू से लेके एंड तक वॉच करते रहिएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों इसके लिए हमको आ जाना है स्टैचफिन की ऑफिशियल वेबसाइट पर, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर दोस्तों virtual card, आज के इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ कि virtual card को कैसे हम ब्लॉक एंड अनब्लॉक कर सकते हैं विद इन फाइव मिनट के अंदर अंदर, ठीक है। सो गाइस जो मैं आपको बताऊंगा उसी नियम को आपको फॉलो करना है, आपका virtual card block हो जाएगा, ठीक है। तो क्या करना है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। तो यहाँ पर virtual card की सारी डिटेल दी हुई है स्टेप बाय स्टेप, आप यहाँ पर देख लो, सारी डिटेल दी हुई है स्टेप बाय स्टेप, ठीक है फ्रेंड। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, ऊपर की ओर स्क्रॉल कर देना है। स्क्रॉल कर करने के बाद virtual card की बहुत सारी डिटेल्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ से आप अपने पसंद अनुसार यहाँ से डिटेल्स के बारे में चूज़ कर सकते हो, ठीक है। थोड़ा और ऊपर की स्क्रॉल करेंगे सो गाइस यहाँ पर सब कुछ बताया गया है स्टेप बाय स्टेप। तो यहीं पर आपको मिलेगा virtual card block and unblock करने का फुल प्रोसेस, ठीक है। चलिए बढ़ते जाते हैं ऊपर की ओर, ठीक है फ्रेंड। सो गाइस सबसे नीचे हमको देखने को मिले मिल रहा है virtual card को हम कैसे ब्लॉक एंड अनब्लॉक करते हैं। सो गाइस यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा can I block my virtual card, ठीक है, इसको आप देख लीजिएगा। सो गाइस आपको प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये रहा पूरा प्रोसेस virtual card को ब्लॉक करने का, ठीक है। इस प्रोसेस को मैं आपको बता देता हूं कि इसमें लिखा क्या है। इसमें लिखा है कि आप अपने virtual card को स्टैचफिन एप्लीकेशन के अंदर जा कर के ब्लॉक एंड अनब्लॉक कर सकते हैं। जैसे आप स्टैशफिन एप्लीकेशन में जा कर के आप अपने virtual card को ब्लॉक कर देंगे तो उस virtual card से जब तक कोई पेमेंट्स नहीं कर पाएगा जब तक आप उसको अनब्लॉक नहीं कर पाएंगे कर, करते हैं, ठीक है। ये प्रोसेस काफ़ी सिंपल है, काफ़ी इजी है, ठीक है। आप एक मिनट के अंदर अंदर ब्लॉक एंड अनब्लॉक कर सकते हैं। जो बंदे स्टैशफिन एप्लीकेशन यूज करते हैं वहाँ पर उनको ये फीचर्स देखने को मिल जाता है। वहीं पर अगर आपके पास में स्टैशफिन का जो एप्लीकेशन है वो नहीं है तो फिर आप इनके हेल्पलाइन नंबर zero one one four seven eight four eight four zero zero पर कॉल करके अपने कार्ड को ब्लॉक करवा सकते हैं। लेकिन ऐसी कंडीशन में ब्लॉक होने का प्रोसेस काफ़ी लंबा है, कम से कम यहाँ पर आपको तीन वर्किंग डे लग सकते हैं, यानी कि तीन दिन का टाइम लग सकता है। तीन दिन में तो आपकी दुकान उजड़ जाएगी, यानी कि अगर किसी ने हैक किया होगा आपका virtual card तो पूरा पेमेंट्स वो एक ही बार में निकाल लेगा। इससे अच्छा है कि आप अपने एप्लीकेशन में अंदर जा कर के आप अपने virtual card को ब्लॉक एंड अनब्लॉक कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप इस virtual card को परमानेंटली क्लोज करना चाहते हैं तो आपको स्टैशफिन एप्लीकेशन में ईमेल के ज़रिए मेल करना होगा। इसके बारे में भी मैं बारे में एक वीडियो बनाऊंगा, तो उस वीडियो को आप चेकआउट कर लीजिएगा। जैसे ही आप स्टैशफिन कंपनी में जा कर के अपना मेल करेंगे, आपका जो अकाउंट है वो बंद कर दिया जाएगा विद इन चौबीस घंटे के अंदर अंदर परमानेंटली क्लोज हो जाएगा, ठीक है। सो फ्रेंड, वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, फ्रेंड के साथ शेयर कर सकते हो, और अगर आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन है तो वीडियो के नीचे कमेंट करके हमसे जरूर पूछ लें। मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।